दोस्तों, अगर आप कब्ज, गैस की समस्या, सर दर्द, बदन दर्द, अपच, बढ़े हुए वजन की समस्याओं से परेशान हैं तो आज का ये खास वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ड्रिंक बनाना बताऊंगी जो आपको गैस, acidity, खट्टी डकारें और बढ़े हुए वजन से तुरंत ही आराम दिलाएगा और आप दो ड्रिंक लेने के बाद ही अपने में बदलाव महसूस करेंगे। ये ड्रिंक आपको एक फुलर भी महसूस कराएगी जिससे आपको लंबे समय तक भूख नहीं लगेगी और आपका वजन भी कंट्रोल रहेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ भुने हुए चनों को। अगर बात करें भुने हुए चने की तो ये प्रोटीन और फाइबर से भरपूर होते हैं और एक बहुत अच्छा स्नैक्स भी माना जाता है। दोस्तों, ये भुने हुए चने हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम यानी हमारे पाचन तंत्र को सुधारने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो आज हम इसी का इस्तेमाल करेंगे अपनी हेल्थ ड्रिंक बनाने के लिए। दोस्तों, सबसे पहले मुझे क्या करना है कि हमें ये भुने हुए चने जो हैं इनका ऊपर का सिरा यानी जो इनकी ऊपर की परत है ये काली वाली, इसे हटा लेना है। तो मार्केट में दो तरह के भुने हुए चने मिलते हैं, एक जिसमें ये ऊपर वाली लेयर नहीं होती है और दूसरी इस तरह की ये ऊपर की लेयर होती है। तो अगर आपके पास इस तरह के भुने हुए चने हैं जिनमें ऊपरी सतह है तो आप हाथों से रगड़ कर इसे निकाल लेंगे। और इस तरह देखिए मैंने आधा कटोरी भुने हुए चने रेडी कर लिए हैं जो आज हम इस रेसिपी में इस्तेमाल करेंगे। तो दोस्तों, ये भुने हुए चने का हम इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी क्या करना है, देखिए इस तरह से बहुत आसानी से हमारे चने हमें मिल जाएंगे। अब इसकी मात्रा मैंने ली है आधा कटोरी। अब देखिए क्या करूँगी, एक मिक्सिंग जार लूँगी जिसमें मुझे इन भुने हुए चनों को पीसना है। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा सा ग्राइंडिंग जार ले लिया है जिसमें मैंने ये भुने हुए चने को डाल दिया है। दोस्तों, अब जो दूसरा इंग्रेडिएंट यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ वो है काला नमक का। दोस्तों, अगर काले नमक की बात करें तो ये गैस की समस्या में बहुत ही फ़ायदा देता है। हमारे लीवर में जो एसिड बनते हैं उनको कम करता है और इसकी वजह से हमारे स्टमक में जो ब्लोटिंग होती है, जो सूजन आती है, वो भी कम हो जाती है और गैसेस भी हमारी बॉडी में कम बनती हैं। तो यहाँ आधा छोटा चम्मच मैंने काला नमक डाल दिया है और इसके साथ मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा। दोस्तों, भुना हुआ जीरा भी पेट के लिए बहुत फ़ायदेमंद करता है क्योंकि इसमें अच्छी मात्रा में फाइबर होता है और इससे पेट फूलने, acidity की शिकायत में भी काफ़ी आराम मिलता है, यहाँ तक कि वज़न को कम करने में भी फ़ायदा देता है। दोस्तों, अब जो चौथा इंग्रेडिएंट यहाँ डालना है वो है पुदीना। लेकिन पुदीने को कैसे डालना है, पुदीने की पत्तियों को हमें इन्हें सुखा लेना है और सुखाने के बाद इसका मॉइस्चर पूरा ख़त्म हो जाएगा, ये सूख जाएंगी और वो सूखी हुई पत्तियाँ मुझे डालनी है इसमें एक चम्मच। बहुत आसान सा दोस्तों प्रोसेस है। आप पुदीने की पत्तियों को लीजिए, ऐसे ही हवा में छोड़ दीजिए, या तो धूप में सुखा लीजिए या घर में ही ऐसे सुखा लीजिए और वो हमारी सूख के तैयार हो जाएंगी। अब इन सारी चीज़ों को देखिए मैंने बहुत बारीक सा पीस लिया है और यहाँ हमारा acidity, gas, बदहजमी, सर दर्द सारी समस्याओं को दूर करने का पाउडर बनके तैयार हो गया है। सबसे अच्छी बात है कि अगर हमने इस पाउडर को बना लिया है तो हम एक महीने और उससे ज़्यादा इसे स्टोर करके रख सकते हैं। बस बात यही है कि जो आप कंटेनर यूज़ कर रहे हैं स्टोर करने के लिए वो अच्छा एयर टाइट कंटेनर होना चाहिए और जो भी चम्मच आप इस्तेमाल करेंगे इसे निकालने के लिए वो बिल्कुल सूखी होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ मैंने तो एयर टाइट कंटेनर में रख दिया है क्योंकि ये ड्रिंक मॉर्निंग में अगर आप लेते हैं तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, काफ़ी लंबे समय तक आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा और बेनिफिट बहुत ज़्यादा है। दोस्तों ना केवल gas, acidity, खट्टी डकारें, पेट के फूलने जैसी समस्याओं से ये फ़ायदा देगा आपको, बल्कि आपके बढ़े हुए वजन को भी कंट्रोल करेगा। तो देखिए इसे लेना कैसे है ये भी देख लेते हैं। यहाँ मैंने लिया है एक गिलास पानी। आप नॉर्मल पानी या गुनगुना पानी दोनों में से कैसा भी पानी ले सकते हैं। अब एक गिलास पानी में मैं एक चम्मच, एक बड़ा चम्मच ये जो हमने पाउडर बना के तैयार किया है वो डाल दूँगी। एक दो सेकंड तक रोकेंगे और वो धीरे धीरे अपनी आप डिज़ोल्व होने लगेगा। अब चम्मच की मदद से हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसमें कोई भी गांठ या कोई भी गुठली नहीं बनेगी। बहुत आसानी से ये पानी में अच्छे से मिल जाएगा। आपको इसे लेना कैसे है, सुबह सबसे पहले आपको इसको लेना है बिना कुछ खाना पीना खाए। तो सबसे पहली ड्रिंक आपकी होगी, आप उठिए, आप एक दो ग्लास आप जो पानी पीते हैं, जो भी आपका नॉर्मल रूटीन है वो कीजिए। चाय पीने से भी पहले आपको इसे पीना है। वैसे तो चाय नहीं पीनी चाहिए, लेकिन अगर आपको आदत है तो आप चाय भी पीने से पहले इस ड्रिंक को पियेंगे और आप देखेंगे कि आपको जो भी आपके शरीर में टॉक्सिन्स हैं, जो भी आपको gas acidity की प्रॉब्लम करते हैं, वो सारे इसकी वजह से ख़त्म हो जाएंगे। पहले दिन से ही आपको असर देखना को मिलने लगेगा और आप अगर लगातार इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपकी कब्ज, acidity की प्रॉब्लम, बदहजमी की प्रॉब्लम, खट्टी डकारें या acidity या जो gas आती है, बदबूदार gas आती है, उसकी सारी समस्याएं ख़त्म कर देगा। और जहां ये एक बार आपकी gas, acidity और कब्ज की प्रॉब्लम ख़त्म करेगा तो साथ में आपका जो बढ़ा हुआ वजन है उसकी शिकायत को भी दूर कर देगा। तो दोस्तों ये सिंपल सी रेसिपी आप ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान है, I am sure आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये Home remedy कैसी लगी, मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।